100 करोड़ ये कोई आंकड़ा नहीं बल्कि आम आदमी के खून पसीने से कमाई हुई धनराशि है और इस धनराशि को एक भूमाफियाओं के झुंड ने हड़प लिया। इस मामले में भूमाफियाओं पर मुकदमे दर्ज हुए और मुख्य भूमाफिया जो सुधीर गोयल है उस पर आज 18 मुकदमे Bulandshahr पुलिस ने दर्ज किए हैं। इन्वेस्टिगेशन आगे चल रही है, हालांकि वो जेल में है परिवार के साथ, लेकिन इस 100 करोड़ के साम्राज्य को एक ips, ips अधिकारी ने तहस नहस कर दिया। वो ips अधिकारी मेरे साथ हैं अनुकृति शर्मा जी, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से उन्होंने ये कार्रवाई की, क्योंकि इस कार्रवाई की पूरे Uttar Pradesh में सराहना की जा रही है। जी
थैंक यू सो मच जो भी आपने कहा उसके लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि Uttar Pradesh शासन इस समय भूमाफियाओं के विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई चाहता है और ये जो केस था, तो जब मेरी यहाँ पे नियुक्ति हुई थी सहायक पुलिस अधीक्षक Bulandshahr के रूप में और जब मैंने अपना कार्यभार संभाला था, तभी से इस व्यक्ति के विरुद्ध मेरे को प्रार्थना पत्र प्राप्त हो रहे थे और हम लोगों से जो एक्सपेक्टेड है कि हम निष्पक्ष होकर कार्रवाई करें, तो उसी का ये परिणाम है कि हम इसके खिलाफ इस तरह की कार्रवाई कर पाए।
अच्छा मैम, ये तफ्तीश में ये सामने आया है कि इसके टारगेट जो होते हैं मैक्सिमम पुलिसकर्मी, मैक्सिमम फौजी और जो निरीह तबका होता है जिनकी कोई सोर्स या सिफारिश नहीं होती है वो तबका होता है, उन लोगों को ये जाल में फंसाते हैं, उसके बाद में उनका पैसा हड़पते हैं और पैसा हड़पने के बाद में उनको प्लॉट या आवास की डिलीवरी तक नहीं करते।
हाँ, तो जो मेरे पास प्रार्थना पत्र आते थे वो इसी तरीके के आते थे कि मान लीजिए कि एक व्यक्ति को ज़मीन दिखाई कहीं पे और बेनामा कहीं और का कर दिया, क्योंकि रजिस्ट्री करते वक्त हम बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं और जो आम आदमी होता है वो नई डायरेक्शंस वगैरह को नहीं समझ पाता है, तो उसको एक दो साल बाद में पता चलता है। इसी तरीके से हमें ये पता, कुछ केसेस आए जिसके अंदर एक ही प्लॉट का कई बार कई लोगों को बेनामा कर दिया गया। कुछ केसेस ऐसे आए जिसके अंदर जिस ज़मीन को रजिस्ट्री में दिखाया गया है वो ग्राउंड पे एग्जिस्ट ही नहीं करती है। तो ऐसे तमाम तरह के ज़मीनी फ्रॉड्स हमारे पास आ रहे थे और ये इसलिए पुलिस वालों को, फ़ौजियों को, ऐसे व्यक्तियों को टारगेट करता था क्योंकि ये लोग इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए लैंड खरीदते थे। ये लोग वहाँ रहते तो थे नहीं, रहने के लिए भी लोगों को दिए जाते थे, पर उनको फिर ये सही बिना में जिनको पोजेशन दिला देता था। जो इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए लेते थे वो ज़मीन लेके फिर भूल जाते थे और फिर उसके बाद उनको कोई सूचना मिलती थी कि तुम्हारी ज़मीन पे कोई और बाउंड्री करा रहा है या उस पर तो मकान बने, तब ये लोग आते थे और कहते थे कि मेरी ज़मीन पे तुम कैसे बना रहे हो, तो वो अपना बेनामा दिखाता था, तब उन्हें अपने विश्वासघात का पता चलता था। इसमें डेढ़ दो साल लग जाता था। फिर जब ये अपने पैसे का तकादा करने लगते थे तो ये व्यक्ति अपने साथ अधिकतर बाउंसर रखता था और जो कि शस्त्रधारी होते थे, और तो ये जो कॉलोनीज थी उन्हीं में घुसने नहीं देता था व्यक्ति को। अगर फिर सामान्य आदमी तो डर ही जाएगा, और क्योंकि ये आ, सरकार मतलब सरकारी नौकर होते हैं फौजी या पुलिस वाले, तो फिर ऐसे भी मामले प्रकाश में आए जिसके अंदर इसके ऊपर इन लोगों के ऊपर फर्जी प्रार्थना पत्र महिलाओं के माध्यम से मतलब गलत रेप की या छेड़खानी की घटना, तो अगर प्रार्थना पत्र भी थाने चौकी स्तर पर प्राप्त हो जाएगा और कुछ केसेस में केस भी हुए जिनमें एफआईआर लगाई गई, तो कोई भी व्यक्ति अपनी नौकरी खोने से बहुत ज़्यादा डरता है, तो पैसे का तकादा करना बंद कर देता था। तो इस तरीके से इसको लगा कि ये बहुत आसान तरीका है और इसने दस से अधिक कॉलोनी यहाँ पे काट दी। ये हम लोगों को विवेचना में पता चला।
अच्छा, प्रेशर की अगर बात की जाए, चूँकि ये बहुत बड़े लोग थे और उनका साम्राज्य, सरकार भले ही समाजवादी की हो, बसपा की हो या भाजपा की हो, इनका साम्राज्य लगातार बढ़ता चला गया, तो प्रेशर भी कई मायनों में आपके पास आया होगा।
हम्म। हम्म।
तो उस प्रेशर को किस तरह से आपने हैंडल किया, किस तरह का प्रेशर था और किस तरह से इनके साम्राज्य को आज नस्ते नाबूद कर दिया गया?
जैसा कि मैंने आपको बताया कि शासन की का मन यही है कि किस कैसा भी भूमाफिया है उसके विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई करनी है, और हम लोग इस कार्यालय में निष्पक्ष विवेचना में विश्वास रखते हैं। व्यक्ति किसी भी तरह का बैकग्राउंड का हो, और हमारा यही उद्देश्य है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी वर्ग से हमारे पास जब प्रार्थना पत्र लेकर आता है अपने काम के लिए, तो हम जी जान से उसकी मदद करने में जुट जाते हैं। तो हम लोगों ने बस अपना सिंपल काम किया, जो प्रार्थना पत्र प्राप्त हुए उनके उनके लिए निष्पक्ष विवेचना करी और विवेचना करने के बाद आरोप पत्र दाखिल किए। क्योंकि ये व्यक्ति रुक नहीं रहा था, जब मैंने इसका आपराधिक इतिहास निकाला था उस समय इसका दस मामले इसमें थे, जिसमें पाँच में एफ I R, पाँच में चार्जशीट लग चुकी थी। हमने तय किया कि क्योंकि इसको अब हमें आगे रोकना है, हमारे संज्ञान में ये भी आया कि हापुड़ में एक किसान ने इस व्यक्ति की वजह से आत्महत्या की है, तो इस पर एकदम लगाम कसने के लिए फिर आ, हम लोगों ने गैंगस्टर का मुकदमा पंजीकृत किया और इसके पूरे परिवार को, परिवार और जो इसके साथी थे, इसकी पत्नी और जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस में इसके आ, जो ग्रुप निकल के आया, उन सबको गैंगस्टर में अरेस्ट करके फिर हम लोगों ने जेल भेजा। और जैसा कि आपने कहा कि ये आ, कोई भी व्यक्ति आइसोलेशन में काम नहीं करता है, इसको इतना बड़ा बनाने में आ, कई लोगों का रोल है और अब इन सारे विषयों पे जांच करी जा रही है और जिसकी जैसी ही संलिप्तता पाई जाएगी विवेचनाओं में, उसी आधार पे उन लोगों पे कार्रवाई होगी।
अभी जो इसके करीबी हैं, हालांकि आपके विषय, आपके रिलेशन का वो मामला नहीं है, क्योंकि वो दूसरी एजेंसी जांच कर रही है, ईडी उसमें जांच कर रही है, तो उसके जो करीबी लोग थे, पिछले दिनों अभी दो तीन दिन पहले ही सारी कार्रवाई हुई है, उन पर तमाम तरह के डॉक्यूमेंट निकले, प्रॉपर्टीज डॉक्यूमेंट निकले, कैश निकला है, तो इसको लेकर के आप का नज़रिया क्या है?
हम्म। ईडी एक सेंट्रल एजेंसी है एंड उन्होंने, क्योंकि ये मीडिया में काफ़ी बात, आप जानते हैं जब इनकी गिरफ्तारी हुई थी तो काफ़ी चला था अखबारों में और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, तो इन्होंने इस केस का संज्ञान लिया और जब ये जो भी कार्रवाई हुई इसमें पुलिस को कोई सूचना नहीं थी। और जैसा कि मैं कह रही हूँ कि पूर्व में भी ये जो भी बहुत ही ट्रस्टेड ऑर्गेनाइजेशन है, सब लोगों का इस पर विश्वास है, तो I hope कि ये पूरे नेक्सस के ऊपर सही कार्रवाई करे।
अच्छा, ये कार्रवाई तो हो गई, चूँकि अब दूसरी कसौटी शुरू हो जाती है पुलिस की, आ, ये तमाम जो आरोप हैं उन आरोपों को सिद्ध करना, कोर्ट में वो सिद्ध किए जाते हैं, तो उसको लेकर के आपकी क्या तैयारियां हैं?
हम्म। हम्म, हम्म। अ, हम लोग बेस्ट जो अपनी तरफ से कर सकते हैं वो यही कर सकते हैं कि हम बहुत अच्छे डॉक्यूमेंट्री इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस कलेक्ट करें ताकि ऐसी कोई सूरत ही ना बचे कि इन्हें कोर्ट में किसी भी तरह का लाभ मिले अभियुक्तों को। तो हम लोग इसी पे ध्यान दे रहे हैं कि हमारी सारी इन्वेस्टिगेशंस एकदम उच्च कोटि की हों, यही फोकस है।
अच्छा, शहर में एक और भूमाफिया न सुधीर गोयल जैसा, उसको लेकर के क्या प्लानिंग है पुलिस की, क्या कर रही है?
हम्म, हम्म। अम, ये जो भूमाफिया बनते हैं, मतलब इसके अंदर सबसे बड़ी बात तो ये जो एक्ट, हाँ, हम लोगों ने एक्शन लिया है, ये इन सारे ऐसे जितने भी लोग हैं उनके लिए भी डिटरेंस का काम बनेगा। ईडी ने संज्ञान लिया, रेड्स डाली, तो इससे शहर में एक बहुत अच्छा मैसेज किया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो लोग सोचते थे कि हम लोग किसी भी तरीके से कब्जा कर लेंगे और कोई आदमी तकादा नहीं कर पाएगा और law will not take its course, तो उन लोगों को शायद एक बहुत अच्छा मैसेज मिलेगा। एक तो वो स्वतः खुद रुकेंगे, दूसरा आ, मैं शुक्रगुजार हूँ आपकी तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, प्रिंट मीडिया, इन लोगों ने इसके पूरे मोडस ऑपरेंडी को बहुत अच्छे से लिखा है। तो मोडस ऑपरेंडी का मतलब है कि इनका जो लोगों को फ्रॉड करने का तरीका था वो लोगों ने समझा है कि कौन-कौन से तरीके होते हैं जिनसे ये लोग लोगों के साथ धोखेबाजी कर पाते हैं। तो ये सभी लोगों से हाँ एक अवेयरनेस भी फैली है कि जब भी आप किसी भी ज़मीन को ख़रीदने जाएँ तो किन-किन चीज़ों को आपको ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि आप ये देखें कि वो बीडीए या जिला पंचायत कहीं से अप्रूव्ड कॉलोनीज़ है कि नहीं, जिससे आप ले रहे हैं उसकी पृष्ठभूमि कैसी है। जैसे सुधीर गोयल के बारे में शायद ज़िले में सभी लोगों को ये पता है कि वो एक सही व्यक्ति नहीं थे, तो उनकी इमेज अच्छी नहीं थी, तो लोगों को इस बात का ध्यान देना चाहिए। जब ज़मीन लेने जाते हैं तो रजिस्ट्री करते वक्त भी ध्यान दें कि रजिस्ट्री जिस लैंड की कर रही हैं वही मतलब अपने इंडिपेंडेंट सोर्सेज से उनके बारे में पता कर लें। तो ऐसे कई तरीके हैं जो अब लोगों को पता चले और मेरी पूरी उम्मीद है कि जितने भी बायर्स हैं, ख़रीदार जो हैं, वो भी अब सचेत हुए होंगे, वो कॉशियस रहे होंगे और बाकी जो लूप होल्स हैं सिस्टम के अंदर उनको भी हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं कि कहाँ से हम लोग इसमें एडमिनिस्ट्रेशन का भी सहयोग लगेगा कि हम लोग मिल के इनके इन फ्रॉड्स के लिए कोई प्रिवेंटिव स्ट्रैटेजी को कैसे अपना सकते हैं, तो इस पर विचार विमर्श है।
अच्छा, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में कहीं ना कहीं योगदान रहता ही है। लेखपाल कहीं लगातार एफ आर भी लगाई गई। तो एक तरह से अगर शुरू में जो शिकायत थी तब शिकंजा कस लिया जाता तो सैकड़ों लोगों के साथ जो हुई है उनके साथ उनको सकते थे, तो उन लोगों के लिए क्या कहेंगे?
जैसा मैंने आपको पहले भी कहा है कि हम लोग इन्वेस्टिगेशंस में चीज़ें आ रही हैं बाहर और जो भी हम लोगों को जैसे जैसे जिसकी संलिप्तता मिलेगी हम लोग बिल्कुल उसके ऊपर निश्चित कार्रवाई करेंगे। और ये बात सही है कि ये इस तरह के माफिया लोग आइसोलेशन में ऑपरेट नहीं करते हैं, इनका पूरा नेक्सस होता है और हम लोगों की ये पूरी कोशिश रहेगी कि हम उस नेक्सस को एटलीस्ट उसमें थोड़ा डिटरेंस ला सके, उसको बस्ट करें और जो भी इसके दोषी हैं उन लोगों को सज़ा भी मिले।
जिस तरह से आप निडर होकर काम करती हैं, ईमानदारी से काम करती हैं, तो कप्तान साहब का क्या इसमें योगदान मिला इस पूरे ऑपरेशन में? डीएम साहब का क्या योगदान इसमें मिला? उनका पूरी सपोर्ट मिली, कितनी मिली, क्या?
हाँ बिल्कुल, जैसा कि आपने कहा जो सीनियर्स हैं उन लोगों का सपोर्ट तो रहा ही है। गैंगस्टर की कार्रवाई बिना उच्चाधिकारियों के सहयोग के नहीं हो सकती थी, इनकी गिरफ्तारी भी की गई। तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि मुझे यहाँ पे अपने उच्चाधिकारियों से भी इस पूरी कार्रवाई के अंदर पूरा सपोर्ट मिला।
कहा यही जाता है कि जिस तरह से आप ईमानदारी से काम करते हैं उसी तरह से कप्तान साहब भी जो है पूरी ईमानदारी से शिद्दत से काम करते हैं। ये पूरी एक मैसेज है समाज की तरफ से, शहर में भी पूरा एक मैसेज है कि अधिकारी हो तो आप जैसा हो, चूँकि एक बहुत बड़े माफिया पर बहुत लंबे समय से लोगों को ये इंतज़ार था कि उस पर कार्रवाई होनी चाहिए थी, लेकिन सब लोग उस पर उसके गिरेबां पे हाथ डालने से डर रहे थे, लेकिन आपने वो कर दिखाया। तो और इसमें क्या कहना है?
बस थैंक यू सो मच आप लोगों को भी, और मेरा जनता से सभी लोगों से ये अनुरोध है कि इस पूरी कार्रवाई से आप लोग भी आ, सीख लें कि आपकी जो भी लाइफ टाइम की सेविंग्स होती हैं, जो बचत होती है, उसको कहीं पे भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये सिर्फ ज़मीन के भूमाफिया स्कैम्स तक सीमित नहीं है। बहुत सारे लोग आजकल दुनिया भर के फाइनेंशियल फ्रॉड्स ऑनलाइन भी हो रहे हैं और उसमें लाखों रुपए अपना खो देते हैं। तो अपना एक भी पैसा कहीं डालने से पहले पूरा सचेत होकर और तब इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि ये आप ही की कमाई है। और धीरे धीरे अब हमारी कोशिश तो ये है, जैसे ऑपरेशन कन्विक्शन में हम करते हैं कि कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाते हैं, हम लोग कोशिश करेंगे कि पुलिस विभाग की तरफ से जितना सहयोग डायरेक्शन में और इन सब में कि लोगों को जो विक्टिम्स हैं जिन्होंने अपनी जीवन भर की कमाई खो दी है, उन लोगों को अल्टीमेटली न्याय मिल सके। पर एक ये लंबी प्रक्रिया होती है, तो इन सारे केसेस में प्रिवेंशन इज़ बेस्ट और एकदम सचेत होके अपने इन्वेस्टमेंट्स करें।
अच्छा, ये फ्रॉड लगभग, आखिरी सवाल है, ये फ्रॉड लगभग कितने करोड़ रुपए का था और जिन लोगों का पैसा डूब गया उनकी क्या उम्मीद है, उनको पैसा मिल जाएगा या प्रॉपर्टी मिल जाएगी?
जैसा कि ईडी ने अपने प्रेस रिलीज़ में कहा है कि ये कई करोड़, सौ करोड़ तक का लगभग बताया और इसमें अभी एस्टिमेट करना मुश्किल है क्योंकि ये खुलता जा रहा है तो इसमें टाइम लगेगा और ये
आज भी एक असिस्टेंट प्रोफेसर आए थे।
हाँ तो ये daily on a daily basis मेरे कार्यालय पे दो से तीन प्रार्थना पत्र प्राप्त होते हैं जिनके अंदर लोग इस तरह, अब जैसे जैसे लोगों को पता चलता जा रहा है, लोग रजिस्ट्री ऑफिस में जाते हैं, अपने बेनामे की जानकारी करते हैं, तब उन्हें पता चलता है कि उन उन, वो भी ठगे गए हैं और उसमें सिर्फ ज़िले के रहने वाले लोग नहीं हैं, ज़िले के बाहर के भी हैं। तो ये लगातार हमें प्रार्थना पत्र प्राप्त हो रहे हैं और इसके अंदर जो जहाँ तक आप वापस देने की बात कर रहे हैं कि उनको पैसा मिले या उनको लैंड मिले, अब ये पूरी जुडिशियल प्रक्रिया रहेगी। हम लोगों का काम है चार्जशीट दाखिल करना, अच्छी से अच्छी विवेचना करना, वो हम करेंगे और आगे हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो भी कोर्ट ऑफ लॉ है, कंसर्न कोर्ट ऑफ लॉ, जहाँ से हमारी तरफ से जो सहायता हो पाएगी वो हम पूरी की पूरी देंगे ताकि अल्टीमेटली लोगों को जस्टिस मिल सके।
तो ये ips अनुकृति शर्मा है जिन्होंने 100 करोड़ के जो अवैध कारोबार था ज़मीन का, जो लोगों की खून पसीने की कमाई लेकर भाग गए, उनको बुरी तरह से बर्बाद कर दिया, तो उस पर ये कार्रवाई ips अनुकृति शर्मा ने की है। और ये नज़ीर है, पूरा Uttar Pradesh शासन इस बड़ी कार्रवाई की प्रशंसा कर रहा है और शहर के लोग भी तरह तरह की इसको लेकर चर्चा कर रहे हैं। Shahnawaz Chaudhary, news 24, Bulandshahr.